नमस्कार, NCERT Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह है क्लास सिक्स की संस्कृत की किताब रुचिरा का chapter 8 अष्टमः पाठ Suktistabakah. Suktistabakah दो शब्दों से बना है, सूक्ति और स्तबकः। सूक्ति का मतलब है सुंदर उक्ति, उक्ति मतलब कथन, सुंदर कथनों का स्तबकः कहते हैं गुच्छा को, तो सुंदर कथनों का गुच्छा है ये पाठ। आइए इसे पढ़ें। पहला है, उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथ है, न ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगाः। काम केवल सोचने से नहीं, मेहनत करने से पूरे होते हैं। जिस तरह सोते सिंह के मुंह में हिरन अपने आप प्रवेश नहीं करता। उद्यमेन का मतलब है मेहनत से, सिद्ध्यन्ति मतलब पूरे होते हैं, कार्याणि मतलब काम, मनोरथ है मतलब केवल सोचने से। हिंदी में इसे इस तरह कहेंगे कि काम केवल सोचने से ही नहीं, मेहनत करने से पूरे होते हैं। न ही सुप्तस्य सिंहस्य मतलब सोता हुआ शेर, प्रविशंति मतलब प्रवेश करता है, मृग मतलब हिरन, मुखे मतलब मुंह में। तो जिस तरह सोते सिंह के मुंह में हिरन अपने आप प्रवेश नहीं करता। अगली सूक्ति है, पुस्तके पठितः पाठः जीवने नैव साधितः किं भवेत् तेन पाठेन जीवने यो न सार्थकः। यदि पुस्तक में पढ़ा गया पाठ जीवन में उपयोग में नहीं लाया गया तो जो जीवन में सार्थक नहीं है उस पाठ से क्या लाभ। पुस्तकेन पठितः मतलब पुस्तक में पढ़ा गया, पाठ मतलब चैप्टर, जीवने मतलब जीवन में, नैव मतलब नहीं और साधितः मतलब उपयोग में लाया गया। तो ऐसा पाठ जो पुस्तक में पढ़ा गया पर जीवन में उपयोग में नहीं लाया गया, किम भवेत क्या होगा, तेन पाठेन उन पाठों का, उन चैप्टर्स का, जीवने यो न सार्थक जीवन में जो उपयोग में नहीं लाया गया, तो वे पाठ जो जीवन में सार्थक नहीं है उस पाठ से क्या लाभ। अगली सूक्ति है, प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जन्तवः तस्मात् प्रियम ही वक्तव्यम वचने का दरिद्रता। सभी जीव प्रिय वचन कहे जाने पर प्रसन्न होते हैं, इस कारण से मधुर वचन ही बोलना चाहिए, मीठा बोलने में कंजूसी क्यों। प्रिय वाक्य प्रदानेन मतलब प्रिय वचन कहने से, प्रिय वचन प्रदान करने से, सुंदर शब्द कहने से सभी जीव सर्वे तुष्यन्ति जंतवः, सभी जीव खुश होते हैं। तुष्यन्ति मतलब खुश होना, जंतवः मतलब जीव जंतु। तो जितने भी जीव हैं सुंदर वाक्य कहने से, सुंदर वाक्य प्रदान करने से खुश होते हैं। इस कारण से तस्मात् प्रियम ही वक्तव्यम, मधुर वचन ही, प्रिय वचन ही बोलना चाहिए। वचने का दरिद्रता, दरिद्रता मतलब कंजूसी, गरीबी, तो सुंदर बोलने में कैसी गरीबी, कैसी कंजूसी। अगला है, गच्छन पिपीलिको याति योजना नाम शतान्यपि अगच्छन वैतनेयो अपि पदमेकम न गच्छति। चलती हुई चींटी सैकड़ों कोस की दूरी पार कर जाती है, नहीं चलता हुआ गरुड़ भी एक कदम भी नहीं चल पाता। गच्छन मतलब चलती हुई, पिपीलिको मतलब चींटी, याति मतलब चली जाती है, योजना नाम मतलब योजन कहते हैं कोस को। जिस तरह किलोमीटर है तो किलोमीटर से एक बड़ा मापने का पैमाना होता है कोस, जो पहले यूज किया जाता था। शतान्यपि दो शब्दों से बना है, शतानी और अपि। शतानी मतलब सौ और अपि मतलब भी। तो चलती हुई चींटी, जाती हुई चींटी सौ कोस भी जा सकती है। अगच्छन वैनतेयो अपि, नहीं चलता हुआ गरुड़ भी। वैनतेय गरुड़ को कहते हैं और वैनतेय प्लस अपि वैनतेयो अपि, नहीं चलता हुआ गरुड़ भी। पदमेकम, पदम प्लस एकम, एक पद भी एक पग भी नहीं जा सकता। अगर गरुड़ रुका हुआ है तो वह एक पद भी एक पग भी नहीं चल पाएगा। अगला है काकः कृष्णः पिकः कृष्णः को भेद पिक काकयोः वसंत समये प्राप्ते काकः काकः पिकः पिकः। काकः कौवे को कहते हैं, तो कौवा काला है और कोयल भी काली है, तो कौवे और कोयल में क्या अंतर हुआ, क्या अंतर है? तो वसंत का मौसम आने पर कौवा कौवा है और कोयल कोयल है, यह अंतर स्पष्ट हो जाता है उनकी आवाज से। काकः कौवे को कहते हैं और कृष्ण मतलब काला, पिकः कोयल को कहते हैं और कृष्ण मतलब काला। को भेद मतलब क्या अंतर है, पिक काकयोः, पिकः और काकः की ये संधि है, पिक काकयोः कौवे और कोयल में क्या अंतर है। वसंत समय, वसंत का समय आने पर, वसंत ऋतु आने पर, प्राप्ते मतलब प्राप्त होने पर, वसंत का समय प्राप्त होने पर काकः काकः कौवा कौवा हो जाता है और कोयल कोयल हो जाती है। कोयल की आवाज़ मधुर होती है, कौवे की आवाज़ कर्कश होती है। तो इन दोनों के आवाज़ से हम इनका अंतर पता कर पाते हैं कौन अच्छा और कौन बुरा है। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ आया होगा। इसके सारे शब्द और इसके मतलब हिंदी और अंग्रेजी में यहाँ दिए हैं, आप इसे जरूर रेफर करें। आइए हम इसके प्रश्न अभ्यास को देखेंगे। पहला है कि सर्वान श्लोकान सस्वरम गायत, ऊपर जितने भी श्लोक हैं सभी को गाइए, ये आपका काम है। दूसरा क्वेश्चन है श्लोकांशान योजयत, ये श्लोक का टुकड़ा दे रखा है, इसे जोड़ना है। तस्मात् प्रियम ही वक्तव्यम, वचने का दरिद्रता, हमें मीठा ही बोलना चाहिए, बोलने में मधुर बोलने में कैसी गरीबी, मधुर बोलने में कैसी कंजूसी। दूसरा है कि गच्छन पिपीलिको याति योजना नाम सतान्यपि, चलती हुई चींटी सौ कोस की दूरी भी पार कर जाती है। तीसरा है कि प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जन्तवः, मीठा बोलने से सभी जीव खुश होते हैं। किम भवति तेन पाठेन जीवने यो न सार्थकः, उन पाठों का क्या होगा जो कि जीवन में सार्थक नहीं है। काकः कृष्णः पिकः कृष्णः को भेदः पिक काकयोः, कौवा काला है कोयल भी काली है, तो इन दोनों में क्या अंतर है। तो ये सारे सेंटेंसेस इन श्लोकों से ही लिए गए हैं, तो आप यहाँ देखकर इन्हें मिला सकते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत, इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए।
सर्वे जंतवः केन तुष्यन्ति, सभी जीव किस चीज से खुश होते हैं? तो प्रिय वाक्य प्रदानेन, सभी जीव सुंदर वाक्य बोलने से खुश होते हैं। इसे आप अगर पूरा सेंटेंस लिखना चाहें तो इस तरह लिख सकते हैं कि सर्वे जंतवः प्रिय वाक्य प्रदानेन तुष्यन्ति। अगला है कि पिक काकयोः भेदः कदा भवति, कौवे और कोयल में अंतर कब हो जाता है? तो वसंत के समय हो जाता है, वसंत समये। पूरा सेंटेंस पिक काकयोः भेदः वसंत समये भवति। कदा की जगह आप ये शब्द लगा देंगे, केन की जगह आप ये प्रिय वाक्य प्रदानेन लगा देंगे। अगला है कि कह गच्छन योजना नाम सतान्यपि याति, कौन सौ योजन तक चला जाता है? तो पिपीलिकः, चींटियां सौ योजन तक चली जाती है। पूरा सेंटेंस पिपीलिकः गच्छान योजना नाम सतान्यपि याति, चलती हुई चींटी, जाती हुई चींटी सौ योजन तक जा सकती है। अगला है अस्माभिः किम वक्तव्यम, हमें भी कैसी वाणी बोलनी चाहिए, हमें भी कैसा बोलना चाहिए, हमें भी प्रिय बोलना चाहिए, मधुर बोलना चाहिए। पूरा वाक्य अस्माभिः प्रियम वक्तव्यम। अगला प्रश्न है उचित कथनानाम समक्षम आम, अनुचित कथनानाम समक्षम न इति लिख्यत। जो कथन, जो वाक्य सही है उसके सामने आम लिखिए, आम का मतलब हाँ, और जो वाक्य गलत है उसके सामने न लिखिए, न का मतलब नहीं। तो पहला वाक्य है काकः कृष्णः न भवति, कौवा काला नहीं होता है। तो ये वाक्य गलत है क्योंकि कौवा काला होता है, तो इसके सामने हम न लिखेंगे। अगला है कि अस्माभिः प्रियम वक्तव्यम, हमें भी मीठा बोलना चाहिए। तो हाँ, ये बात सही है, इसके सामने हम आम लिखेंगे। अगला वाक्य है वसंत समये पिक काकयोः भेदः भवति, वसंत के समय में, वसंत ऋतु में कौवे और कोयल में अंतर हो जाता है। तो हाँ, ये वाक्य सही है, इसलिए हमने इसके सामने आम लिखा है। अगला वाक्य है वैनतेयः पशुः अस्ति, गरुड़ एक पशु है। तो नहीं, गरुड़ एक पक्षी है, तो ये वाक्य गलत है, इसलिए हमने इसके सामने न लिखा है। अगला वाक्य है वचने दरिद्रता न कर्तव्यम, हमें अपनी बोली में कंजूसी नहीं करनी चाहिए। ये वाक्य सही है, इसके सामने हम आम लिखेंगे। अगला प्रश्न है मंजुषात समानार्थक पदानि चित्वा लिखत। इस बॉक्स में से इन शब्दों के समान जो शब्द है उन्हें चुनकर लिखना है। वचने, वचने का मतलब वाक्य, तो उसी को हम कथने भी कह सकते हैं, वाक्य को कथन भी कहते हैं। अगला है वैनतेय, गरुड़ को वैनतेय कहते हैं, तो वैनतेय को यहाँ पे गरुड़ लिख सकते हैं। पुस्तके, पुस्तक को ग्रंथ भी कहते हैं, बड़े पुस्तकों को, तो पुस्तके के लिए ग्रंथे लिख सकते हैं। उद्यमेन, उद्यम परिश्रम को कहते हैं, तो उद्यमेन के लिए परिश्रमेन भी लिख सकते हैं। पिकह कोयल को कहते हैं और कोयल को कोकिला भी कहते हैं, तो पिकह के लिए कोकिला लिख सकते हैं। ये समान शब्द हैं, एक जैसे शब्द हैं। अगला है विलोम पदानी योजयत। जिस तरह ये समान शब्द थे, यहाँ उल्टे शब्दों को मिलाना है। तो सार्थकः का उल्टा निरर्थकः, जो सार्थक का उल्टा निरर्थक होता है। अगला है कृष्ण, कृष्ण का उल्टा श्वेत, काला का उल्टा उजला। अगला है अनुक्तम, अनुक्तम का उल्टा उक्तम, नहीं कहा गया और कहा गया। दूसरा गच्छति, गच्छति मतलब जाता है, गच्छति का उल्टा आगच्छति मतलब आता है। दूसरा जागृतस्य, जागृतस्य मतलब जगे हुओं का, जो लोग जगे हुए हैं उनका, तो जागृत जो जगे हैं उसका उल्टा जो सोए हैं सुप्तस्य। तो ऐसे आप मिला सकते हैं इन विलोम पदों को। तो इसी के साथ खत्म होता है ये आपका chapter 8। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ आया होगा। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।